आज मैं सीरियसली बहुत ज़्यादा दुखी हूँ क्योंकि हम सब जानते हैं कि हर Cricket जो लवर होता है ना, उसकी ज़िंदगी में एक पर्सनैलिटी ऐसी होती है जिसको वो हद से ज़्यादा लव करता होता है। और जब वो खेलने आता है, मैदान में आता है, तो वो जो फ़ैन होता है ना, वो ऐसा लगता है जैसे उसकी, जिसको कहते हैं ना, लव उसके सामने आ गया और वो कांपने लग जाता है और वो बस दुआ कर रहा होता है किसी तरीके से ये आज स्कोर कर जाए। ऐसी ही एक पर्सनैलिटी थी जिसको मैं बचपन से लव करता आ रहा हूँ। अनफॉर्चुनेटली मैंने उसको कभी लाइव खेलते हुए अपने सामने नहीं देखा। अब मैंने उसके लिए टिकट्स भी ली थी, उसके स्पेशली उसके मैच के लिए टिकट्स ली थी, जाके मैं अपनी ज़िंदगी में एक बार उस बंदे को खेलते हुए देख लूँ। लेकिन आज उन्होंने Cricket से रिटायरमेंट दे दी है क्योंकि उनकी उम्र काफ़ी हो चुकी हुई है और उनसे अब खेला भी नहीं जा रहा। उन्होंने अपनी वीडियो में बताया। मैं बात कर रहा हूँ Shahid Khan Afridi की। आप देख सकते हैं ये पीछे वॉल के ऊपर सबसे ऊपर Shahid afridi की तस्वीर है। ये बंदा मेरे दिल में रहता है और ये मेरे क्या बहुत ज़्यादा लोगों के दिलों में रहता है। इनके रिकॉर्ड्स की बात करेंगे तो इनके इतने रिकॉर्ड्स हैं, ये जाने जाते हैं। इनको रवि शास्त्री ने एक टाइटल दिया था Boom Boom Afridi का। वो टाइटल उसके बाद से ये ऐसा दुनिया पे छाए अपने पावर हिटिंग की वजह से। हर प्लेयर पे मुश्किल टाइम भी आता है, लेकिन ये वाहिद बंदा था जिसके मुश्किल टाइम पे भी इसको लोगों ने सपोर्ट किया, लव किया। और पर्सनली मैं बड़ा दुखी होता था जब अफरीदी आउट हो जाता था, लेकिन अगले ही मैच में मैं वही बंदा जो पहले अफरीदी आउट होता था दुखी होता था, लेकिन अगले मैच में फिर से उम्मीद लगा के बैठता था कि आज के मैच में अफरीदी कुछ करेगा। और जिस दिन अफरीदी कुछ करता था उस दिन वो मेरा वीक सबसे बेस्ट वीक होता था। तो जिसको कह सकते हैं ना, दुख एक बहुत है क्योंकि एक एरा का एंड हो रहा है। एक बहुत बड़े लेजेंड ने Cricket से छोड़ दिया। हमने देखा है धोनी रिटायर हुआ, लेकिन अभी वो आईपीएल खेला, उससे पहले तेंदुलकर था, इसी तरह से रिकी पोंटिंग हो गए, संगाकारा हो गए, बड़े बड़े क्रिकेटर्स थे। इसी तरह से Shahid Khan Afridi एक जिसको कह सकते हैं ना ऑलराउंडर्स के अंदर एक बड़ा बहुत बड़ा नाम है ऑलराउंडर्स का। 8000 प्लस रन, 300 से ज़्यादा विकेट, 350 प्लस विकेट इसकी ओडीआई में हो तो उसके बड़ा क्या नाम हो सकता है भाई। बहुत जिसको कह सकते हैं ना, Shahid Khan Afridi आपका शुक्रिया, आपने पाकिस्तान का नाम ऊंचा किया। आपके रिकॉर्ड्स की बात करें तो बहुत सारे रिकॉर्ड्स आपके पास हैं। सबसे बड़ा रिकॉर्ड जो सबसे लंबे छक्के का आपके पास है, longest six in the history of cricket, 158 metres against South Africa. हमने देखा था वो छक्का जो आपने फ्री हिट पे मारा था। उसके बाद ओडीआई के अंदर आपके 351 सिक्सेस हैं। आप क्रिस गेल को बीट कर चुके हुए हैं, मतलब क्रिस गेल ने आपको बीट करना था लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो भी रिटायर हो गए। तो 351 सिक्सेस के साथ आप लीड कर रहे हैं अभी तक। फास्टेस्ट सेंचुरी आपके पास थी लेकिन वो ए बी डिविलियर और कोरी एंडरसन ने आपसे रिकॉर्ड ले लिया। लेकिन रिकॉर्ड्स आपके बहुत हैं और पूरी दुनिया आपसे प्यार करती है। आपने जो पाकिस्तान को सर्व किया उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप अभी भी दिल में रहते हैं, हमेशा दिल में रहेंगे। Shahid Khan Afridi, I love you.